सबसे पहले है old pension scheme. Old pension scheme जो इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के समय आया, इसमें सरकार ने कहा कि वो अपने एम्प्लॉय का जो है वो सरकार इसमें अपने एम्प्लॉय का पेंशन पेमेंट करती है। तो पेंशन पेमेंट अगर देखा जाए, जो पे होता है वो कौन करता है इसमें? गवर्नमेंट, ठीक है। और इसका आउटकम क्या है, मतलब जो भी आउटकम है ये क्या है, ये आउटकम है कि इस पे सरकार का जो फिस्कल बर्डन है वो बढ़ता है, क्योंकि सरकार जब सब कुछ पे करती है तो सरकार पर राजकोषीय दबाव बढ़ जाता है। राजकोषीय दबाव बढ़ने का मतलब है कि सरकार पर, मतलब ऑब्वियसली जो है वो, अम, सरकार पर क्या हो जाएगा, सरकार पर दबाव पड़ेगा, सरकार जो है इतना पैसा जो है वो इन पर लगाएगी, सरकार ही पे करेगी सब कुछ, तो कहीं ना कहीं सरकार पर, सरकार के वित्त में समस्या आ सकती है, फिनांस में। और जो कहीं ना कहीं टैक्स पेयर पर भी बर्डन पड़ता है, टैक्स पेयर, क्योंकि ये आप ही का पैसा तो सरकार यूज कर रही है, आप ही का पैसा सरकार यूज कर रही है, तो कहीं ना कहीं टैक्स पेयर पर बर्डन तो पड़ना ही है, ठीक। अब अगला जो स्कीम है वो क्या है? अगला जो स्कीम है जिसको सेकंड नंबर हम कहते हैं, that is NPS. NPS जो 2004 में लाया गया था, एनपीएस जो मनमोहन सिंह की सरकार में लाया गया था, उसका क्या मतलब है? इसमें क्या होता है, गवर्नमेंट 14% कंट्रीब्यूट करती है और एम्प्लॉय जो है वो 10% कंट्रीब्यूट करता है। इसमें गवर्नमेंट मान लो 14%, यानी आपको परसेंटेज से ज्यादा ये याद रखना है कि इसमें गवर्नमेंट और एम्प्लॉय दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं अपने पेंशन के लिए, दोनों। और ये जो पैसा आता है, मान लो कि किसी की सैलरी मान लेते हैं कि मान लो कि चौदह रुपए आया और दस रुपए आया, तो टोटल चौबीस रुपए आया। तो चौबीस रुपए जब आया तो चौबीस रुपए ये कहाँ खर्च होता है, तो ये शेयर मार्केट में खर्च होता है। तो अमाउंट जो आता है वो शेयर मार्केट, पैसा जो आता है वो शेयर मार्केट में खर्च होता है। बहुत बढ़िया बात है। तो अल्टीमेटली कहेंगे कि शेयर मार्केट से ही पेंशन आपको मिलता है। अगर शेयर मार्केट डाउन हो गया तो आपका पेंशन जो है वो कम हो जाएगा। अगर शेयर मार्केट बढ़ा तो ठीक है, लेकिन अगर डाउन हो गया तो पेंशन कम हो जाएगा। तो अल्टीमेटली शेयर मार्केट जो है वो पेंशन पे करता है। शेयर मार्केट डाउन होगा आपका पेंशन भी डाउन हो जाएगा, क्योंकि इसका पैसा इन्वेस्ट होता है शेयर बाजार में और वहां से डाउन तो डाउन। अगला जो स्कीम है that is यूनिफाइड पेमेंट सिस्टम, अब ये क्या है? UPS 2024, इसमें क्या होता है? इसमें क्या होता है ये वाले में? इसमें देखिए गवर्नमेंट साढ़े अट्ठारह परसेंट पे करेगी और एम्प्लॉय दस परसेंट। गवर्नमेंट साढ़े अट्ठारह परसेंट पे करेगी और एम्प्लॉय जो है वह दस परसेंट। सिंपल है, थोड़ा सा वैल्यू उधर बढ़ गया। और ये भी पैसा शेयर मार्केट में इन्वेस्ट होगा, शेयर मार्केट में ये भी पैसा शेयर मार्केट में ही इन्वेस्ट होगा। फिर तो ये भी रिस्की मामला है, ये भी रिस्की मामला है। लेकिन यहां एक रिस्की नहीं है, ये नहीं है कि अगर शेयर मार्केट डाउन भी हो जाएगा तो सरकार आपको एक मिनिमम पेंशन देगी, ठीक है। अगर शेयर मार्केट डाउन भी हो गया तो a minimum pension by the government, यही मेन है इसमें, यही बात जो है वो मेन बात है, कॉन्सेप्ट यही है। अब बात बाकी जो है वो फैक्ट है। अब मिनिमम पेंशन इंश्योरेंस जो है वो एम्प्लॉयज को,